चलिसी के साथ नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबर इर्फान सोलंकी को लगा बड़ा छटका सपाविधायस इर्फान सोलंकी को रहत नहीं गैंस्टर मामले में कोट ने खारीच की बेल भाई रिजवान सोलंकी भी बेल उनकी भी खारिश कर दी गई इर्फान पर महीला का घर जलाने का आपको बता रहे है इर्फान सोलंकी को बड़ा जटकपर से लगा है कुछ दिनों पहले ही उनकी रिहाई की मांग जो है उठी थी और अब उनकी बेल के लिए साफ तोर पर कोट ने इस मांग को खारिश कर दिया है बता दे इनके भाई रिजवान सोलंकी की बेल भी खारिश कर दी गई है और इन पर आरोप लगा था महीला का घर जलाने का जिसके बास से इनकी मुसीबते जो है बढ़ती गई और बेल की इनकी मांग की ज़ारी थी इनकी इनके लिए जिसे अब सुप्रीम कोट ने पूरी तरहेके से खारिश कर दिया है साथी इनके भाई रिजवान सोलंकी की बेल को भी पूरी तरीके से खारिश कर दिया है बता दे सपा विधायक है एरपान सोलंकी बड़े आरोप इन पर लगे थे महीला ने जो है अपना घर जलाने का आरोप इन पर लगाया था जिसके तहद कि इनके गिरफ्तारी यहीं गिरफ्तारी के भास से ही मुसीबतें कम होने का नाम नहीं रही है इसके इस खबर पर हमारी सहयोगी देवा खाण हमारे साथ जुड़ चुकी है जेवा अभी भी इर्पान सुलंकी की मुसीबते कम नहीं हुई है महीला का घर चलाने का आरोपन पर लगा था जिसके ताथ इनकी गिरपतारी हुई थी और अब जो है कोट ने पूरी तरीके से इनकी बेल खारिच कर दिये जो विधायक है सपा विधायक है दरसल ये अभी तक जो भी है कानपूर में ये विधायक की लगाता जीते रहे हैं समाजवादी पार्टी से आर नगर इनकी सीट रही है इसके अलावा हम आपको बता दें कि जो जाजबों में प्लाट के कबजे को लेकर एक महीला का घर जलाने का इन पर आरोप लगा और इस सब मामलों को लेकर जब विधायक का इतिहास वंगालना शुरू करा कापी एप्लिकेशन हैं इनके खिलाफ पुलिस को मिली जो पहले कभी न कभी दबा दी गई थी इसके अलावा इनके रसूक के चलते और भी कई मामले इनके ओपर खुलते चले गए और दरसल क्या पुलिके आगा हैं तर दोनों पच्छों सुनने के बाद में जो तो भी आप चांस नहीं है क्योंकि तेसे आपने बताया कि इनके उनने चीजे की थी वह भी अप सामने आ गई हैं जी ब़िकोई बछ जुटली बहुत शुक्रिया आपका हमारे सच्जर चुन्कार और तेछ तो बड़ी कवर हमने आपको बताई इर्फान सोलंकी को एक बार फिर से बड़ा छटका लगा है गैंग्स्टर मामले में कोट ने पूरी तरीके से इनकी बेल जो है खारिच कर दी है क्योंकि जब कोट ने और पूलिस ने इनके रिकॉर्ड खंगा ले तो कापी जादा चीजे बहार निकल कर आई तो पूरी तरीके से इनकी बेल को खारिच कर दिया गया है